So guys welcome back to my another video. यार आज की वीडियो भाई इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज के टाइम पे गाड़ी लेना हर एक बंदे का सपना बन गया है और गाड़ी लेते टाइम शोरूम वाले भाई तुम्हारी खाल उतार लेंगे। उस खाल को बचाने के लिए मैं तुम्हें भाई कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा कि अगर तुम शोरूम पे जाते हो तो तुम्हारा कम से कम मोटा मोटा भाई एक से दो लाख रुपए बच जाएगा। अगर आप कोई पंद्रह लाख रुपए की गाड़ी लेने वाले हो, बहुत सारे पैसे आप बचा सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कैसे बचाने हैं, क्या टेक्निक आपको यूज करनी है एंड कैसे आपको शोरूम वालों के साथ डील करना है जिसकी वजह से आपको वो चपत ना लगा सके। देखो जब आप शोरूम पे जाते हो ना भाई, आप गाड़ी लेने जाते हो, आपको भाई शोरूम वालों की तरफ से सौ नखरे झेलने पड़ेंगे। सबसे पहले आपको वे बता देंगे भाई अगर आपको गाड़ी लेनी है इस पर तो वेटिंग है, आपको प्रीमियम देना पड़ेगा अगर आपको जल्दी चाहिए। हम आपको गाड़ी दे तो देंगे लेकिन आपको भाई एसेसरी लगवानी पड़ेगी। एसेसरी में तुम्हें भाई कितने की एसेसरी लगवानी है, पचास हज़ार रुपये की, जो बाहर नॉर्मली तुम्हें पाँच हज़ार रुपये की मिल जाएगी, उसके लिए पचास हज़ार दे दो उनको। फिर तुम्हें बोल लेंगे भाई एक्सटेंडेड वारंटी भी तुम्हें लेनी पड़ेगी। अब एक्सटेंडेड वारंटी भाई ये क्या मसला भाई, वारंटी तो कंपनी दे ही रही है, एक्सटेंडेड वारंटी लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आज आपके लिए, क्योंकि जब मैंने ये गाड़ी ली थी भाई, मैंने ना पहली गाड़ी नहीं ली, सबसे पहले तो मैं बता दूं इससे पहले भी दो ले रखी है, तो भाई इतना तो मुझे एक्सपीरियंस हो ही गया है टाटा वालों के साथ डील करके, मारुति वालों के साथ डील करके और बाकी बची हुई भाई महिंद्रा वालों के साथ भी डील करके कि भाई इनको कैसे इनसे बचना है, कैसे ये तुम्हें चपत लगाते हैं। तो एक काम करते हैं यार, गाड़ी के अंदर चलते हैं, पूरा डिटेल में आज तुम्हें समझा ही दूँ कि भाई अगर तुम गाड़ी लेने जा रहे हो तो तुम्हें बचना कैसे है इनसे। तो भाई सबसे पहले ना यहीं से शुरू कर देते हैं। जब मैं अपनी गाड़ी को लेने गया तो भाई शोरूम पे जाने के बाद मैंने बोला भाई मुझे चाहिए थार आर डब्ल्यू डी। तो सबसे पहले भाई उनकी तरफ से एक ही जवाब आया, देखो भाई इस पे है वेटिंग। अब आपको वेटिंग बता के भी ऐसा क्यों करते हैं कि वेटिंग है, अगर आप भाई कोई ऐसी भी गाड़ी लेने जाओगे ना जिसपे बिल्कुल भी वेटिंग नहीं है, वे उस पर भी वेटिंग बता देंगे। उसके दो ही मेन कारण होते हैं भाई, एक तो आप भाई उनसे डिस्काउंट ना मांगो, दूसरा आप उनसे भाई चुपचाप एसेसरी लगवा लो। अगर उन्होंने बोल दिया गाड़ी हमारे पास खड़ी हुई है, उसके बाद आपको बोल ले नहीं भाई आपको इस पर एसेसरी लगवानी पड़ेगी तब आपको हम ये गाड़ी देंगे, आप क्या बोलोगे नहीं भाई एसेसरी नहीं चाहिए मुझे बिल्कुल भी। लेकिन वहीं अगर शोरूम वाले आपको बोल दे कि इस गाड़ी के ऊपर वेटिंग है, आप बोलोगे देखो सर कुछ ना कुछ अरेंज करा दो अगर हो जाए तो, फिर वे क्या बोलेंगे देखो यार किसी दूसरे कस्टमर की गाड़ी तो खड़ी हुई है लेकिन मैं आपको दे तो दूंगा बट उस पर ना भाई दूसरे कस्टमर ने पचास हजार रुपए की एसेसरी लगवा रखी है, आप ले लो उस गाड़ी को एसेसरी के साथ में, उनको मैं कहीं से और अरेंज करा दूंगा, मैं रोक लूंगा उनको जैसे तैसे मर्जी करके। और आप क्या करोगे भाई उनको पचास हजार दे दोगे, जिसमें भाई वे कम से कम चालीस से पैंतालीस हजार रुपये आपका बना लेंगे। ठीक, आपको वही एसेसरी बाहर पांच हजार रुपये की मिलनी थी जो भाई जो आपसे वे पचास हजार ले लेंगे। दूसरा भी आपको बोल लेंगे भाई एक और चीज कि भाई एक्सटेंडेड वारंटी आपको दे देते हैं हम। देखो यार अब मैं तुमने थार ली थी, इसकी भाई एक लाख किलोमीटर और तीन साल की वारंटी आती है कंपनी से, लेकिन एक्सटेंडेड वारंटी में उनको क्या है भाई, अगर तुम उनको बीस हजार छह सौ रुपये एक्स्ट्रा दे दोगे, बीस हजार छह सौ की लगाते हो मोटा मोटा भाई, उनके भाई उनको पाँच सात हजार पाँच दस हजार रुपये में फर्क ही नहीं पड़ता।
बीस हजार रुपए दे दोगे, फिर आपकी गाड़ी की वारंटी चार साल और एक लाख बीस हजार किलोमीटर तक हो जाएगी। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको एक्सटेंडेड वारंटी लेनी है या नहीं लेनी है। देखो मैं आपको बता देता हूँ, एक्सटेंडेड वारंटी भाई अगर आपको अच्छी लगे तो ले लेनी चाहिए। और मेरे हिसाब से तो भाई शोरूम से ना खरीद के तुम डायरेक्ट गाड़ी लेने के बाद महिंद्रा वालों को टोल फ्री नंबर पे कॉल करना और वहां से लेना। उसके बीच में जो डीलरशिप का कमीशन है ना खत्म हो जाएगा। और कितने रुपए का कमीशन होएगा आपको लग रहा होगा यार क्या ये मेहनत करवाएगा हमारे से। चलो मैं बता देता हूँ कितने रुपए का कमीशन होता है। कमीशन होता है सीधा दस हजार रुपए का। वही एक्सटेंडेड वारंटी जो बीस हजार छह सौ रुपए की आपको शोरूम वाले देने वाले हैं, वही एक्सटेंडेड वारंटी आप ग्यारह हजार रुपए में टोल फ्री नंबर से फोन करके ले सकते हैं, जिसमें आपकी थोड़ी सी जी एस टी लगेगी। और अगर आप अपने बिजनेस पर्पज से ले रहे हैं तो भाई जी एस टी भी रिटर्न हो जाती है आपकी। तो मतलब भाई आप कॉल करके भी ले सकते हैं, आपके दस हजार रुपये मोटा मोटा यहाँ बच जाएंगे। एसेसरी में आपको अब क्या करना है, देखो मैं आपको बताता हूँ एसेसरी में आप कैसे बचोगे। शोरूम वाले छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो भाई कपड़े उतारेंगे उतारेंगे आपके। जैसे ही आप शोरूम पे गए, आपने ना उनसे कभी भी ये नहीं बोलना कि भाई ये गाड़ी मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी। आपने ना सीधा उनसे कोटेशन मांगनी है कि भाई ये गाड़ी की हमें कोटेशन दे दो। कोटेशन लेने के बाद आपको उनको ये बताना है कि मैं ये गाड़ी की डील कहीं और भी कर रहा था। भाई आपको एक शोरूम पे डील कभी करनी नहीं है, दो तीन शोरूम पे हमेशा डील रखनी है अपनी। अगर आप ले रहे हैं अपनी सिटी में ले लो, आसपास की एक और सिटी होगी वहां भी शोरूम होता है, दो तीन शोरूम से डील ले लो। अगर वो एक ही बंदे के शोरूम भी है ना तब भी आप तीन के तीन शोरूम से डील ले लो, क्योंकि भाई जो शोरूम का जी एम है उनका टारगेट होता है गाड़ी को बेचने का, पूरा करने का, सबको ज्यादा से ज्यादा बेचनी है, ठीक है। ओनर एक हो सकता है, जी एम सबके अलग अलग मिलेंगे, एस एम सबके अलग अलग मिलेंगे। तो जैसे आप उनसे डील करोगे कि भाई मैंने तो वहां से भी ले रखा है, आप बताओ किस प्राइस में देने वाले हैं। अब भाई वो प्रेशर जो आपके ऊपर बना रहे थे आपने शोरूम वाले के ऊपर बना दिया उल्टा कि यार ये तो भाई बंदा दूसरे शहर से भी गाड़ी देख रहा है, इसको अगर हम नहीं देंगे तो वहां से ले लेगा, अगर ये वहां से नहीं लेगा तो वहां से ले लेगा। अब आप रिक्वेस्ट मत करो, अब शोरूम वाले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे। सच बता रहा हूँ, ये ट्रिक आप यूज करके देखना भाई, बहुत मोटा पैसा बचेगा आपका। अब आपने ना उनसे सीधा बोलना है भाई हम एसेसरी नहीं लेंगे, आप प्राइस बताओ क्या लगा रहे हैं गाड़ी का। अब वो आपको भाई अगर उनसे ना बहुत ही कम रेट बताएगा। सबसे पहले तो उसको पता होता है भाई वो सिटी वाले कितने की सेल कर रहे हैं, आप कितने की सेल कर रहे हैं। अब आपको वो भाई जो नॉर्मल नॉर्मल चार्ज होंगे, आर सी में जितने बच सकते हैं आपके बचाएगा, इंश्योरेंस में जितने आपके बच सकते हैं बचाएगा। अब आपने भाई क्या करना है, सारी चीजें उनसे ले ली, अब उनको कंपेयर कर लो प्राइस आपको कहाँ से सस्ती पड़ रही है। अब आप अपनी डिमांड रखो, ना मैं एसेसरी लूंगा, ना मैं एक्सटेंडेड वारंटी लूंगा, और एक चीज की और डिमांड कर सकते हैं आप, ना मैं इंश्योरेंस लूंगा। इंश्योरेंस क्यों नहीं लेंगे भाई? अभी मैंने अपनी गाड़ी ली थी, मेरी गाड़ी का इंश्योरेंस शोरूम वाले मुझे कितने रुपए का दे रहे थे, आपको क्या आइडिया लग सकता है, अड़तालीस हजार रुपए का। पंद्रह लाख रुपए की गाड़ी में अड़तालीस हजार रुपए का इंश्योरेंस शोरूम वाले दे रहे हैं। वही इंश्योरेंस मैंने बाहर से जिस कंपनी का वे दे रहे थे सेम कंपनी का, मेरा दोस्त है जानने वाला, उसने मुझे करके दिया। कितने रुपए का करा होगा पता है? छब्बीस हजार रुपए का। मतलब टोटल टोटल बाईस हजार रुपए यहाँ बचाया, पैंतालीस हजार रुपए एसेसरी में बचाया, दस ग्यारह हजार रुपए एक्सटेंडेड वारंटी में बचाया। मैंने नहीं लिया था भाई शोरूम से कुछ भी, नंगी गाड़ी लेके आया था। आप इसको कुछ भी कह लो, मैंने इसमें कुछ नहीं लगवाया था वहां से, कुछ भी, आज तक भी मेरी गाड़ी के अंदर कुछ नहीं लगा हुआ। ये जो मैट है ना, ये भी भाई मैंने थ्री डी मैट लगवा रखे हैं, और सॉरी सेवन डी मैट लगवा रखे हैं बाहर से। और ये सेवन डी मैट भी भाई मैंने बाहर से छब्बीस सौ रुपए के लगवाए थे, जिनके लिए शोरूम वाले भाई साढ़े आठ हजार रुपए चार्ज कर रहे हैं। अरे भाई खाली उतार लो बंदे की तुम। अब ये तो चीज थी भाई आपकी इतनी सारी, ठीक है, आप उनसे कुछ भी मत लेना, आप अपने सिर्फ ऐसी गाड़ी लेके आओ, बाहर से काम कराओ देख के, अच्छी क्वालिटी का, अपनी मर्जी से। इंश्योरेंस भाई आपको भी जिस कंपनी का दे रहे थे उनसे पूछ लो किस कंपनी का इंश्योरेंस है, और बाहर पता कर लो, आपके कम से कम बीस बाईस हजार रुपये बचेंगे सीधा सीधा। मतलब मोटा मोटा आपका एक लाख रुपए तो मैंने आपका ऐसे ही बचा दिया। अब आप गाड़ी पे कैसे डिस्काउंट ले सकते हैं? सबसे पहले आपको अपनी गाड़ी की करनी है पी डी आई। अब जब आप अपनी गाड़ी की पी डी आई करते हैं ना, तो कहीं ना कहीं आपकी गाड़ी खड़ी हुई एक आधा स्क्रैच आपको मिल ही जाएगा। अब आपने नाट जाना है भाई, मैं नहीं लूंगा स्क्रैच वाली गाड़ी। और पता कब नाटना है आपने? जब गाड़ी की बिलिंग हो जाए। मैं तुम्हें सही बता रहा हूँ, तगड़ा सिस्टम बताऊंगा तुम्हें। जैसे ही भाई उनको पूरा पेमेंट मत करो, उनको डॉक्यूमेंट कार्रवाई करने दो, आपने स्क्रैच देख लो बस अपनी गाड़ी के ऊपर कि हाँ स्क्रैच है भाई, ठीक है जो भी है, और उनको बोल देना भाई रिपेयर नहीं कराऊंगा, बदल के लूंगा गाड़ी। उसके बाद जैसे ही आपकी गाड़ी की बिलिंग वगैरह भाई वे इंश्योरेंस वगैरह काट देते हैं आपसे थोड़ा बहुत डाउन पेमेंट लेके, ठीक है। अब आपने शोरूम से डिलीवरी लेने से मना कर देना। जब तक आप अपनी गाड़ी की डिलीवरी नहीं लेते ना, तब तक शोरूम वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आपने पूरा पेमेंट कर दिया तब भी। अब उनको बोलना भाई इस गाड़ी में तो स्क्रैच है, वे बोल लेंगे सर हम आपकी रिपेयर करा देते हैं। आपने बोलना रिपेयर नहीं कराऊंगा, डिस्काउंट लूंगा। भाई आपको क्या लगता है कि स्क्रैच पर आपको कितने रुपए का डिस्काउंट मिल जाएगा? मोटा मोटा भाई एक बंदे ने सेल्टोस ली थी, सेल्टोस पे डिस्काउंट था और एक हेडलाइट चेंज थी, उसी के ऊपर भाई किया वालों ने एक लाख अस्सी हजार रुपए का डिस्काउंट करा था। मैं सही बता रहा हूँ तुम्हें भाई, मोटा मोटा डिस्काउंट तुम करा सकते हो पी डी आई करा के, बस तुम्हें नॉलेज होनी चाहिए। लेकिन अगर आपकी गाड़ी बिल्कुल सही है फिर आप बहस मत करना यार, कभी डिस्काउंट के लिए बहस करो। अगर ऑफिशियल डिस्काउंट होगा तो वो तुम्हें मिल जाएगा, अगर ऑफिशियल डिस्काउंट नहीं है फिर नहीं मिलेगा। अगर देखो कंपनी की तरफ से कोई डिस्काउंट आ रखा है वो तो तुम्हें शोरूम वाले देंगे ही देंगे। लेकिन अगर आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत है और आपकी गाड़ी में भाई कुछ ऐसा है जो भाई रिपेयर होना है, तो उसके बदले भाई डिस्काउंट करवा लेना। एक स्क्रैच वगैरह आपके है ना बाहर, जैसे आप सेरामिक कोटिंग कराओगे खत्म, सारे खत्म, बचेगा ही नहीं। अगर आपको भाई सेरामिक कोटिंग पंद्रह हजार की पड़ रही है, शोरूम वालों ने बीस हजार का भी डिस्काउंट कर दिया, पच्चीस हजार का भी आपको डिस्काउंट कर दिया, तब भी आपका पैसा बच जाएगा। तो देखो यार शोरूम पे जाके तुम्हें भाई सीधा सीधा यही करना है। मैं तो तुम्हें बताता हूँ, एक लाइन में बता दूंगा। सबसे पहले शोरूम पे जाओ, दो तीन शोरूम पे कॉल करके पता कर लो तुम्हारी गाड़ी है या नहीं है। उसके बाद तुम अपनी गाड़ी की डिमांड रखो, अपने प्राइस कंपेयर करो, प्राइस कंपेयर करने के बाद गाड़ी लो। एसेसरी बोल के भी मत लेना। अगर तुम्हारे पास ज़्यादा ही पैसा है या कोई ऐसी गाड़ी है भाई जो तीनों शोरूम पे अवेलेबल ही नहीं है, एक शोरूम वाला आपको दे रहा है एसेसरी के बदले, तो फिर यार तीस चालीस हजार रुपये आप देख लेना, आप खर्च कर सकते हैं नहीं कर सकते, क्योंकि बाहर से तो भाई पाँच हजार रुपये में आपकी बहुत सारी एसेसरी लग जाएगी। छब्बीस सौ रुपये के आपके मैट आ जाएंगे, मड फ्लैप आपके बाहर छह सौ रुपये के आ जाएंगे। आप अगर बाहर से कुछ और लगवाना है, आपको आर्मरेस्ट वगैरह लगवाना है, साढ़े पाँच हजार के आ जाएंगे। टोटल कितना हो गया आपका बारह तेरह हजार रुपये। और अगर तुम ये चीज़ शोरूम से लोगे भी बता देंगे तुम्हें पचास हजार रुपये की। पचास हजार रुपये में तुम्हें बोल देंगे हम एक कोटिंग कर देंगे, मत करा लेना भूल के भी कोटिंग। कोटिंग में बहुत ज्यादा काटते हुए भाई साहब, ऐसी कोटिंग कर देंगे वो पॉलिसी लगा के दे देंगे तुम्हें पूरी गाड़ी पे, और उसको नाम धर देंगे सेरामिक कोटिंग। भाई उनके पास स्टूडियो है, उनके पास है कुछ ऐसा चीज जो ये सेरेमिक कोटिंग कर देंगे? शोरूम में खड़ी करके बंदा उस पर कपड़े से लगा देगा, तुम्हें लगता है सेरेमिक कोटिंग ऐसे होती है? और सेरेमिक कोटिंग के नाम पे तुम्हारे से अठारह हजार, बीस हजार, एक साल की वारंटी दे के ये करके वो करके दुनिया भर के पैसे उतार लेंगे। मत कराना बोल के भी मत कराना भाई, बिल्कुल भी। मैंने एक चीज लगवाई थी शोरूम से, वो था भाई कैमरा। कैमरा क्यों लगवाया था मैंने? कैमरा में था वायरिंग का काम। अब वायरिंग अगर बाहर से करवाओ ना भाई, ये सौ नखरे करते हैं बाद में वारंटी देने में। मैंने सोचा कोई बात नहीं, शोरूम से लगवाते हैं। कितने रुपए का लगाया होगा पता है तुम्हें? छियालीस सौ रुपए का। बाहर कितने रुपए का है भाई? बारह सौ रुपए का। तो तुम खुद देख लो भाई, चार से पांच गुना ज्यादा पैसा लेते हैं ये। तो तुम जितना हो सके बाहर काम कराओ अपनी गाड़ी में, अंदर मत कराओ शोरूम पे, बहुत मोटा आपका पैसा बच जाएगा। सच बता रहा हूँ, ट्रस्ट रखना। आप बाहर से कराओगे कोई दिक्कत नहीं आती भाई। मैट वगैरह बाहर से लगवाओ, आर्मरेस्ट बाहर से लगवाओ, कैमरा बाहर से लगवा लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कैमरा आपको फिर वायरिंग की प्रॉब्लम आती है मेरी जैसे, तो आप शोरूम से लगवा लो, एक चीज में कुछ नहीं जा रहा है। पर भाई ये पचास हजार सत्तर हजार रुपए की एसेसरी मत लेना। इंश्योरेंस हो सके वो भी बाहर से लो, फिफ्टी परसेंट आपका पैसा बचेगा। एक्सटेंडेड वारंटी आप डायरेक्ट महिंद्रा से लो, या मारुति की गाड़ी ले रहे हैं तो मारुति के टोल फ्री नंबर पे फोन करके लो। आपको आर एस सी के नाम पे भी लुटा जाएगा, रोड साइड असिस्टेंट मत लेना भाई, आपसे ले लेंगे पाँच साढ़े पाँच हजार रुपये, जो आर एस सी आपको बारह सौ रुपये का मिलता है सात साल के लिए। तो मत करो यार ये चीजें, आप नॉर्मल चीजें रहो, ठीक है। उसके बाद आपका सारा काम हो जाएगा। तो ये चीजें ध्यान रखो, आपको कभी भी कोई शोरूम वाला लूट नहीं पाएगा। तो यार देखो, मेरा काम आपको बताना होता है। अगर आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो, वीडियो को यार लाइक कर दो, शेयर कर दो, या अगर आपका कोई दोस्त नई गाड़ी लेने वाला है तो ये वीडियो उसके साथ शेयर कर दो, बच जाएगा शोरूम से चपत लगने से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, subscribe for more.